तो हेलो फेंड्स मैं हूँ पार्थ और आप लोग देखरों इन्नियन रोबोटिक्स आज गाय जो वीडियो में बना रहा हूँ इसमें मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि क्या होगा अगर हम लोग पेल्टेर मॉडुल जो है उसका जो कूलर साइड है उस साइड में अगर एक हीट सिंक यूज करें तो ठीक है तो क्या टेंपरेचर डिस्टिब्यूट होगा प्रफाली बोच देखने के लिए एक्चुली हम लोग यह वीडियो बना रहे हैं और उसमें हम लोग एराउन साथ छे छे साथ मिनिट के आसपास में कितना टेंपरेचर एचिब कर पाते हैं है वो भी हम लोग देखेंगे ठीक है तो यह है वो चीज में आलरेड़ी बना चुका हूँ ठीक है तो इसमें क्या है कि यह जो बड़ा सा हीट सिंक है इसको में जो पेल्टर आइस ही जो यूज किया हूँ वो है टीसी वान वान टू सेवन वान फाइब उसका जो कूलर तो जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखिए कि कितना टेमपरेचर हम लोग एचिप कर पाते हैं साथ आराउंड 6-7 मिनित के आसपास में और उसके साथ साथ क्या टेमपरेचर डिस्टिब्यूट होता है प्रॉपल दी इसमें यह जो बड़ा सा हिट सिंग है इसमें ठीक है तो जानने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखिए तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है झाल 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 तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि ये बड़ा सा हीट सिंग जो मैं यूज किया हूँ उसके बाद क्या हुआ कि टेंपरेचर डिस्टिब्यूशन जो है वो प्रॉपरली नहीं हुआ क्यूंकि इसका साइज बड़ा है तो इसलिए यहां पर एक टेंपरेचर दिखा रहा ह है तो इसका साइज बड़ा होने के कारण ही यह हो रहा है और उसके साथ साथ एक और चीज़ हम लोगों ने नोटिस किया क्या वो क्या है कि इसमें टेंपरेचर नीचे बहुत ही कम जा रहा है आराउंड में साथ मिनित चला है इसको तो टेंपरेचर अराउंड 25 डिग्री स इंटिग्रीक के आस्पास गया तो क्यों वह हो रहा है क्यूँकि इसका साइज बहुत बढ़ा है तो टेंपरेचर इसको मिल रहा है यानि जो ठंडा यह हो रहा है तो यह बहुत ही distribute करने की कोशिश कर रहा है और इसलिए सारा body उदना ज्यादा temperature को आचिब नहीं कर पा रहा है ठीके तो इसलिए मैं बोलता हूँ जो filter module आप लोग बनाते हो तो उसका जो hotter side है उसमें बड़ा heat sink यूज़ करो और उसका जो cooler side है उसमें छोटा से सोटा heat sink यू उसको आप लोग यूज़ कर पाओ ठीके तो आसा कर तो आप लोग कोई चीज जानके अच्छा लगा अच्छा लगा है तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और ऐसे और वीडियो देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए ताकि झाल